नौवीं कक्षा प्रश्नावली छः पॉइंट एक का चौथा क्वेश्चन इस प्रकार है। एक रेखा दी है आपको ए ओ बी, उस पर एक रेखा इस तरह खड़ी है जो वाई और एक्स कोण बनाती है, और एक रेखा नीचे जो जेड और डब्ल्यू कोण बनाती है। तो आपको दिया इस प्रकार है कि जो x plus Y मतलब x और y का योग है वो w plus Z के बराबर है। तो ये सब दिए रहने के बाद आपने सिद्ध करना है कि ए ओ बी एक सीधी रेखा है। तो देखते हैं कैसे सिद्ध करेंगे। तो सिद्ध करने के लिए हमें पता है चारों कोणों का योग, मतलब कि जो चारों तरफ का कोण होता है कुल योग कितना होता है उसका 360, यानी कि इन चारों का योग कितना होगा x plus y plus z plus W, इन चारों कोणों का योग कितना होना चाहिए 360 डिग्री। अब हमें क्योंकि दिया है x plus Y जो है वो डब्ल्यू प्लस जेड या जेड प्लस डब्ल्यू के बराबर है, तो मैं इसकी जगह दोनों में से चाहे तो इसकी जगह ये यूज़ कर सकता हूँ, चाहे x plus Y की जगह डब्ल्यू प्लस जेड प्रयोग कर सकता हूँ। तो ये हो जाएगा x plus Y, दोबारा से x plus y, w plus z की जगह मैंने यहाँ क्या यूज़ कर लिया, यहाँ से x plus Y, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्योंकि x plus y w plus z के बराबर है, तो मैंने यहाँ पर यूज़ कर लिया। तो ये हो जाएगा 360 डिग्री और ये हो जाएगा दो एक्स प्लस दो वाई बराबर तीन सौ साठ और दो बाहर एक्स प्लस वाई बराबर तीन सौ साठ और एक्स प्लस वाई का मान आ जाएगा तीन सौ साठ बटे दो यानी कि एक सौ अस्सी डिग्री। अब क्योंकि x plus Y का योग 180 डिग्री आ गया है, क्योंकि x plus Y का योग एक सौ अस्सी डिग्री मतलब इस और इस कोण का योग एक सौ अस्सी डिग्री आ गया है, और एक सौ अस्सी डिग्री कोण तभी होता है जब एक रेखा, ये पूरा कोण 180 डिग्री, एक सीधी रेखा का पूरा कोण कितना होता है 180 डिग्री। इसका मतलब आता है कि ए ओ बी क्या है, ए ओ बी एक सीधी रेखा है, सीधी रेखा है। तो ये था चौथा क्वेश्चन।